हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 3 है। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये video बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। क्वेश्चन हमारे पास, so how square root five can be represented on the number line, यानी कि जो स्क्वायर √5 है उसको हम number line पे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं ये हमें दिखाना है। तो सबसे पहले इसका हम कुछ मैथमेटिकल पोर्शन करेंगे जहां पर हम पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए आपके पास कोई एक लाइन है OA, ठीक है, OA लाइन है और ये है आपका 2 यूनिट, कितने का है, 2 यूनिट का है, और इस पर कोई परपेंडिकुलर है जो आपका 1 यूनिट का है, कितने का है, 1 यूनिट। ये परपेंडिकुलर AB है, क्या है, AB। तो फिर ये OB की जो डिस्टेंस है ना वो कितनी हो जाएगी, जो OB की डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी, और यही OB हमारा स्क्वायर √5 होगा। तो चलिए फिर इसको देखते हैं कैसे। Solution, let length OA is equal to 2 unit and perpendicular AB is equal to 1 unit. Then by using Pythagoras theorem we have, तो यहाँ पर हमने लेट कर लिया, let length OA is equal to 2 unit and perpendicular AB is equal to 1 unit. Then by using Pythagoras theorem we have, देखो ये हमारा 90 डिग्री है, अब इसके अपोजिट में ये वाला साइड है OB, तो OB हो जाता है हमारा हाइपोटेनियस, और उससे जो एंगल बनता है वो वाली लाइन हो जाती है हमारी बेस, ठीक है, और इस एंगल के अपोजिट में जो भी साइड होती है वो हो जाता है हमारा परपेंडिकुलर, ठीक है। तो यहाँ पर OA हमारा हो गया बेस, OB हमारा हो गया हाइपोटेन्यूज और AB हो गया हमारा परपेंडिकुलर। तो जो फार्मूला होता है पाइथागोरस का वो होता है एच स्क्वायर, यानी कि हाइपोटेन्यूज का square is equal to base square plus perpendicular square. यानी कि देखो जो पाइथागोरस थ्योरम होता है वो ये होता है कि hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा हाइपोटेनियस क्या है, OB, तो यहाँ पर हो जाएगा OB स्क्वायर। बेस क्या है हमारे पास, OA, तो ये क्या हो जाएगा OA स्क्वायर प्लस जो हमारा परपेंडिकुलर है वो है AB, तो इधर हो जाएगा AB स्क्वायर। ओके, यही हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। सो O B square is equal to O A square plus A B square. O B is equal to, देखो यहाँ से अगर हम स्क्वायर को रिमूव करेंगे तो इधर क्या आ जाएगा, स्क्वायर रूट, ठीक है, O A whole square plus A B whole square. O A की वैल्यू आपने 2 यूनिट लेट किया तो यहाँ पर 2 का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ए बी की वैल्यू आपने 1 यूनिट लेट किया तो यहाँ पर 1 स्क्वायर हो जाएगा। तो होगा क्या, देखो 2 स्क्वायर 4, 1 स्क्वायर 1 और 4 प्लस 1 कितना हो जाएगा 5, तो ये कितना हो गया square root 5। O B is equal to कितना हो गया, स्क्वायर root 5 हो गया। तो इतना आप राइट डाउन कर लीजिए या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम इसको number line पे रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये स्केल है, इधर हमारा सेंटीमीटर यूनिट होता है, देखो इस साइड में हमारा सेंटीमीटर यूनिट होता है और इस साइड में हमारा इंच यूनिट होता है। आप चाहो तो 1 centimetre is equal to 1 unit let कर सकते हो या फिर आप 1 inch is equal to 1 unit let कर सकते हो। मैं 1 इंच को लेट करूंगा, इससे फिगर हमारा थोड़ा बड़ा बनेगा और सुंदर लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक number line बनाएंगे। क्या बनाएंगे, एक number line. तो इस प्रकार से हम क्या करेंगे कि एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पर हो जाएगा हमारा 0, इधर हो जाएगा माइनस वन, इधर हो जाएगा प्लस वन और इधर हो जाएगा प्लस टू, इधर हो जाएगा माइनस वन, इधर हो जाएगा माइनस टू। तो चलिए फिर बना लेते हैं। ये हो गया हमारा 0 plus one plus two minus one minus two. जब भी कोई number line को ड्रॉ करते हैं तो उसके दोनों एंड में एरो होता है, ठीक। तो ये एरो हमने बना लिया। अब सबसे पहले क्या करेंगे, देखो सबसे पहले हम यहाँ पर 2 यूनिट लेंगे, तो 1 यूनिट 2 यूनिट, 2 यूनिट कहाँ पर आएगा, यहाँ पर, और यहाँ से हम एक परपेंडिकुलर लाइन बनाएंगे। अब आप परपेंडिकुलर लाइन को कंपास से भी बना सकते हैं, प्रोटेक्टर से भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर कंपास से बनाऊंगा, ठीक है। तो ये हमारा कंपास है। Place pin point on two and draw a semi circle on the number line like this. Okay, make two cut on the semicircle. Okay, from these points cut an arc like this. Okay, From this point and this point draw a line which is perpendicular on the number line. Now join these lines to draw a perpendicular like this. Okay, so after that let this point be O and this point is A. Draw one unit from point A. So you look, there is point B. Okay, join this OB. So when we join this OB, we find the distance of a square root 5. This OB is the distance of square root 5. Square root 5. लेकिन क्वेश्चन ने हमसे पूछा है कि number line पर दिखाओ, तो number line तो ये है, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, तो number line पे क्या करेंगे कि इस पॉइंट ओ से बी की डिस्टेंस को मेजर कर लेंगे with the help of compass, और फिर यहाँ पर एक आर्क ड्रॉ कर देंगे। ठीक है, तो हमने एक आर्क यहाँ पर ऐसे ड्रॉ कर दिया। ओके, ऐसे तो आप देख सकते हैं कि ये आर्क जो है वो इस पॉइंट पर कट कर रहा है। ठीक, तो ये वाला जो पॉइंट होगा यही हमारा होगा स्क्वायर root 5. लेकिन कोई भी पॉइंट डिस्टेंस स्क्वायर root 5 नहीं होता है, डिस्टेंस तो ये होगा इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक। हम मान लेते हैं कि ये पॉइंट जो है वो सी है, तो जो ओसी डिस्टेंस होगी ना वो स्क्वायर root 5 के इक्वल होगी। तो जब OC distance square root 5 के इक्वल होगी और यही ओसी डिस्टेंस number line पर है, तो हम इसे थोड़ा सा हाईलाइट कर देंगे। क्या कर देंगे, थोड़ा सा इसे हाईलाइट कर देंगे। तो इसे हम थोड़ा सा हाईलाइट कर देंगे। क्या कर देंगे, हाईलाइट। तो ये हमने हाईलाइट कर दिया। ये जो हाईलाइट वाला लाइन आपको दिख रहा है यही डिस्टेंस स्क्वायर root 5 के इक्वल है और ये number line पर भी है। ओके, तो हमने तो स्क्वायर root 5 पर इसको रिप्रेजेंट कर दिया। तो लास्ट में एक लाइन लिखेंगे, hence C represent square root 5 on the number line. आप यहाँ पर हेंस के प्लेस पर देयरफॉर भी राइट कर सकते हैं। Hence point C represent square root 5 on the number line. और ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आप चाहे तो video को पॉज करके राइट कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you class.